हे दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे समावेशी शिक्षा part-3, यानी समावेशी शिक्षा से संबंधित वीडियो नंबर थर्ड होगा। इससे पहले मैं समावेशी शिक्षा पर दो वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। दोस्तों ये जो हमारा लेक्चर है, लेक्चर नंबर 23 यानी तेईसवां लेक्चर है। इससे पहले मैं 22 वीडियो अपलोड कर चुका हूं। तो सारा वीडियो आपको सीरियल वाइज अगर आप चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे SKsmartclassesmanovigyan के लोगों पे जाइएगा, वहां आपको प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिलेगा। प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। आपको मैथ का भी वीडियो मिल जाएगा, करीब 70 वीडियो वहाँ मैथ के अपलोड हैं, मैथ का वीडियो मिल जाएगा आपको, पर्यावरण का भी वीडियो मिल जाएगा और इसके अलावा मनोविज्ञान का वीडियो आपको मिल ही रहा है और हिंदी का भी वीडियो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। समावेशी शिक्षा है क्या? देखिए दोस्तों, समावेशी शिक्षा में आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो समस्यात्मक बालक पे होगा। क्या होगा? समस्यात्मक बालक। इससे पहले मैंने तीव्र बुद्धि बालक, मंद बुद्धि बालक, पिछड़ा बालक, है ना, इन सब बालकों पे हमने बात कर लिया है। अब हमारा जो टॉपिक है वो समस्यात्मक बालक पे है। तो दोस्तों समस्यात्मक बालक कहते किसको हैं? देखिए ये थोड़ा थ्योरेटिकल है, आपको केवल समझना है, रटना नहीं, केवल आपको चीज़ें हमारी ध्यान से सुननी है, ठीक है, और कुछ नहीं करना है। देखिए समस्यात्मक बालक वो बालक होते हैं जो विद्यालय घर में, जो कक्षा विद्यालय या घर में तरह तरह की समस्याएं क्या करते हैं, उत्पन्न करें, या फिर जिनका व्यवहार सामान्य बालक से हटकर हो। जैसे आपने देखा होगा क्लास में टीचर बच्चों 20-22 बच्चों को पढ़ा रहा है, तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी कंप्लेन हमेशा टीचर के पास आती रहती है कि ये बच्चा बड़ा दुष्ट है, ये बच्चा हमारे बच्चों को मारता है, ये बच्चा इसकी चोरी कर लेता है। तो ऐसे बच्चे क्या होते हैं, टीचर के लिए समस्या उत्पन्न कर देते हैं। तो इससे बच्चों को हम समस्यात्मक बालक कहते हैं। जैसे अब देखेंगे इनके प्रकार क्या हैं, समस्यात्मक बालक के प्रकार क्या क्या हैं। जैसे पहला है चोरी करने वाले बालक। क्या है? चोरी करने वाले बालक। तो दोस्तों आपने देखा होगा कुछ बालक ऐसे होते हैं जो अपने बैठे बगल में बच्चों की चोरी कर लेते हैं, पेंसिल चोरी कर लेते हैं, पेन चोरी कर लेते हैं और उसके इरेजर चोरी कर लेते हैं, शार्पनर यानी कटर चोरी कर लेते हैं। तो इस तरह से बालक आए दिन उनकी कंप्लेन आती रहती है और वो बच्चे क्या करते हैं, टीचर को डिस्टर्ब करते हैं। तो ये होता है चोरी, टीचर के साथ साथ क्लास को भी डिस्टर्ब कर देते हैं। तो ये होता है चोरी करने वाले बालक। फिर होते हैं झूठ बोलने वाले बालक। दोस्तों ऐसे बच्चे झूठे भी होते हैं, वो हरदम टीचर से झूठ बोलते हैं। मान लीजिए टीचर ने उनको कुछ क्लास वर्क दिया करने के लिए, होमवर्क दिया, तो बच्चे कहेंगे मेरे घर ही ऐसा हो गया था तभी मैं कर नहीं पाया, या फिर मैं बीमार हो गया था। तो बच्चे झूठ बोलते हैं और झूठ बोल कर क्या करते हैं, निकल जाते हैं, जो बच्चे टीचर के लिए क्या होते हैं, समस्या उत्पन्न करते हैं। फिर तो विद्यालय से भाग जाने वाले बालक। तो ऐसे विद्यालय विद्यालय से क्या होते हैं, ऐसे बालक विद्यालय से अक्सर क्या करते हैं, बंक करते हैं विद्यालय, यानी विद्यालय से भाग जाते हैं। इंटरवल हुआ, खाना खाने के लिए टाइम हुआ, उसके बाद वो लंच के टाइम पे ही बैग लेके निकल जाते हैं। तो ऐसे बालक क्या होते हैं, बच्चों के लिए समस्या उत्पन्न करते हैं। फिर दोस्तों गृह कार्य ना करने वाले बालक, यानी ऐसे बालक जो होमवर्क नहीं करते हैं, है ना, तो ये बालक भी समस्यात्मक बालक कहते हैं। और फिर क्रोध करने वाले बालक जो निष्ठुर होते हैं, ऐसे बालक जो झगड़ालू होते हैं, आए दिन बच्चों से झगड़े करते हैं, अपने क्लासमेट से झगड़े करते रहते हैं, तो इससे क्या होता है, पूरा क्लास डिस्टर्ब होता है और टीचर के लिए भी जो है समस्या उत्पन्न होती है। तो इसीलिए इनको समस्यात्मक बालक कहा गया और ये समस्यात्मक बालक के प्रकार थे। अब एक चीज़ ध्यान से समझिएगा दोस्तों कि यहाँ पे समस्यात्मक बालक की जब मैं बात कर रहा हूँ, इससे पहले जो मैंने बुद्धि, मंद बुद्धि और इसके अलावा पिछड़े बालक की बात की, तो उसको आप ध्यान से समझिएगा। थोड़ा सा बस डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, ठीक है, मेंटली के आधार पर डिफरेंट है। चलिए अब हम बात करेंगे समस्यात्मक बालक के कारण। ऐसे कौन से कारण होते हैं जिसके, जिसकी वजह से बालक समस्यात्मक हो जाते हैं, यानी उनके अंदर वो चीज़ उत्पन्न हो जाती है जो समाज या फिर जो टीचर के लिए बहुत ही क्या होता है, समस्या उत्पन्न करता है। जैसे अत्यधिक लाड प्यार देना, किसी बच्चे को जब बहुत ज़्यादा लाड प्यार दिया जाता है तो बालक क्या हो जाता है, वो बालक ऐसे ही व्यवहार करने लगता है। जैसे आपने देखा होगा कि किसी बालक को बहुत ज़्यादा लाड प्यार किया जाता है तो उसके जो गलतियाँ वो करता है ना, उस गलतियों को भी क्या कर देते, इग्नोर कर देते। माता पिता बहुत ज़्यादा लाड प्यार की वजह से वो क्या करता है, आए दिन गलतियाँ करता है और माता पिता उसको इग्नोर कर देते हैं, उसको कुछ करते ही नहीं है, बोलते भी नहीं है। तो ऐसा बालक क्या करता है, उसके अंदर क्या हो जाता है, उसको प्रोत्साहन मिलता है, है ना, उस उद्दंडता उसके अंदर आ जाती है, तो बार बार वो हठ ही हो जाता है और ऐसी गलतियाँ करता रहता है। दूसरा होता है कठोर अनुशासन। कुछ बालक ऐसे होते हैं जिनके ऊपर आप बहुत ज़्यादा माता पिता कठोर अनुशासन लगाते हैं, जैसे उनको बाहर नहीं जाने देते, खेलने नहीं देने देते, बहुत ज़्यादा अनुशासन रखते। तो बालक क्या होता है, वो बालक निष्ठुर हो जाता है, है ना, निष्ठुर हो जाता है। तो निष्ठुर होने की वजह से क्या होता है, वो बालक आए दिन गलतियाँ करेगा ही। फिर था आवश्यकताएँ पूरी ना होने का। दोस्तों आवश्यकताएँ पूरी ना होने का ये कैसे, देखिए आवश्यकताएँ पूरी ना होने का मतलब ये हो गया, जैसे मान लीजिए कोई बालक स्कूल जा रहा, पापा से दो रुपये मांगा, पापा पापा मुझे कटर लेना है। अब सोचिए पापा ने उसको पैसे नहीं दिए तो बालक क्या करेगा, अब कटर की उसको ज़रूरत थी तो बालक जाएगा क्लास में, वो अपने बगल में बैठे किसी बच्चे से क्या कर लेगा, कटर चुरा लेगा, है ना। तो इस तरह से बालक क्या करेगा, भाई उसकी आवश्यकता पूरी हुई होती तो क्या वो चोरी करता, नहीं करता। तो इसलिए आवश्यकता पूरी ना होने के कारण बालक क्या हो जाते हैं, समस्यात्मक हो जाते हैं, ठीक है। ये थे समस्यात्मक बालक के कारण। अब हम अगला पढ़ेंगे दूर करने के उपाय। ऐसे कौन से उपाय हैं जिनकी वजह से हम दूर कर सकते हैं। तो इसका एक ही बहुत ही सिंपल तरीका दोस्तों, शारीरिक दंड के बजाय मनोवैज्ञानिक ढंग से सुधार करने के प्रयास करने चाहिए। ऐसे बालक को शारीरिक दंड नहीं देना चाहिए, यानी उनको मारना पीटना नहीं चाहिए, उनको मनोवैज्ञानिक ढंग से दे सुधार करना चाहिए। जैसे मनोवैज्ञानिक ढंग से उनको प्रेरित करना चाहिए, उनको बताना चाहिए बेटा ये चीज़ गलत है। फिर उनको क्या करना चाहिए, अगर मान लीजिए गलतियाँ उनको सज़ा भी देनी है तो क्लास में उनको पूरा खड़ा कर दीजिए और पूरे लेक्चर खड़ा होकर वो लेक्चर को सुने, है ना, मारिए मत, या फिर क्लास से बाहर कर दीजिए। इस तरह से क्या करिए, इस तरह से जब आप दंड देंगे तो बालक को बड़ी ही शर्मिंदगी महसूस होगी, वो बड़ा ही खुद को आ, मतलब कहने का मतलब वो क्या करेगा, खुद को फेम सेम महसूस करेगा, है ना।
और जब इस तरह से वो क्या करेगा, तो वो जब उस क्लासों के बीच उस, उसकी इंसल्ट होगी तो वो कहेगा नहीं आज के बाद ऐसी गलती नहीं करूँगा, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कुछ और टॉपिक। तो दोस्तों नेक्स्ट है शिक्षा व्यवस्था। इनके लिए शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, इनके लिए कौन सी शिक्षा व्यवस्था हमें करनी चाहिए, है ना। देखिए शिक्षा व्यवस्था क्या होनी चाहिए, पहला है माता पिता तथा गुरुजन की सहानुभूति एवं प्रेम पूर्वक व्यवहार करना। तो कहने का मतलब प्रेम पूर्वक व्यवहार करने के लिए प्रेरित करना। जैसे माता पिता तथा गुरु, यहाँ देखिए कट चुका है, अच्छा ठीक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ कि माता पिता गुरुजन को सहानुभूति एवं प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। बालक के प्रति जो माता पिता और गुरुजन हैं उनको चाहिए कि वो बालक के प्रति बहुत कठोर ना, खुद को मतलब बहुत ज़्यादा कठोरता ना अपनाएं, वो बालक से प्रेम पूर्वक एवं सहानुभूति रखें, है ना, उसको सीधे साधारण शब्दों में उसको चीज़ें समझाएं, है ना, प्रेम पूर्वक उससे बातें करें। दूसरा, अच्छे कार्यों के लिए प्रोत्साहन देना। तो माता पिता को चाहिए कि उसको अच्छे कार्यों के लिए, उसको अच्छे कार्यों के लिए प्रोत्साहन देना। जैसे उसको क्या करना चाहिए, बालक बेटा आप ये काम करोगे, अगर आप पढ़ोगे तो मैं आपको ये चीज़ दूंगा, मैं आपको वो चीज़ दूंगा, है ना, ऐसे प्रोत्साहित भी करते रहना चाहिए, उसको अच्छी अच्छी चीज़ें बताना चाहिए, तो उसको प्रोत्साहित करना चाहिए अच्छे कार्यों के लिए। फिर तो नैतिक शिक्षा देनी चाहिए। नैतिक शिक्षा का मतलब जैसे उसको ईमानदारी, सच्चाई, परोपकारी, इन सब चीज़ों के बारे में बताना चाहिए। इन सब चीज़ों को बताने के लिए उनको एक कहानी सुनाना चाहिए। जैसे हम लोग क्या करते थे पहले क्लास फोर फाइव में पढ़ते थे, तो आप लोग देखा होगा यूपी बोर्ड में पहले जब दो हज़ार चार पाँच की बात है तो उस केस में क्या होता था, नैतिक शिक्षा का एक अलग किताब चलता था जिसमें हम वीर अभिमन्यु की कहानी पढ़ते थे, अर्जुन की कहानी पढ़ते थे, द्रोणाचार्य की कहानी पढ़ते थे, भीष्म पितामह की कहानी पढ़ते थे। तो ऐसे कहानी देने से क्या होता है, बालक के अंदर सुधार आता है। फिर दोस्तों तो संगी साथियों पर कड़ी नज़र रखनी चाहिए। दोस्तों ऐसे बालक के जो संगी साथी होते हैं उनके ऊपर क्या करनी चाहिए, कड़ी नज़र रखनी चाहिए, है ना, कि वो बालक कहाँ जा रहा है, इसका संगी साथी कौन है, कहीं ये भी उनके साथ गलत काम तो नहीं कर रहा है, कहीं मान लीजिए गुटखा खा रहा है, तम्बाकू खा रहा है या फिर टहलने पार्क में चला जाता है, तो ऐसे बालकों के संगी साथी पर क्या करना चाहिए, कड़ी नज़र रखनी चाहिए। फिर उनका व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति करनी चाहिए। बिल्कुल उनकी जो प्रॉब्लम है या फिर उनकी जो आवश्यकताएं हैं, जैसे मैंने बताया ना कि आवश्यकता ना पूरी होने पर भी वो बालक क्या कर देते हैं, वो गलत तरीके से अपनी आवश्यकता पूरी करते हैं, तो उनकी जो आवश्यक है उनको पूरा करना चाहिए। चलिए I hope कि आपको समस्यात्मक बालक के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, यहाँ आपको प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। चलिए अब हम पढ़ते हैं दिव्यांग बालक। क्या पढ़ते हैं, दिव्यांग बालक। दिव्यांग बालक किसको कहते हैं, देखिएगा, देखिए दिव्यांग बालक सबको पता है दिव्यांग बालक किसको कहते हैं। दिव्यांग बालक जो शारीरिक रूप से अच्छा अक्षम असक्षम हो, जो शारीरिक रूप से क्या हो, असक्षम हो। जैसे आपने देखा हो दिव्यांग बालक जैसे कुछ अपाहिज होते हैं, कुछ मूक बधिर होते हैं, कुछ क्या होते हैं, कुछ दृष्टिबाधित होते हैं। तो ऐसे बालक को क्या कहते हैं हम, अप, अपंग बालक या फिर दिव्यांग बालक कहते हैं। लेकिन ऐसे बालक की परिभाषा क्या होगी, तो ऐसे बालक को बहुत ही सिंपल शब्दों में, जैसे जिसमें कोई ना कोई अस्थायी रूप से शारीरिक दोष पाया जाता है, यानी अस्थायी रूप से, यानी जो अस्थायी हो, ऐसा नहीं है कि आज वो अपंग हुआ कल इलाज के द्वारा वो ठीक हो गया, ऐसा नहीं है। आपने देखा होगा जिसका पैर टूट गया, सॉरी पैर टूटा नहीं, जैसे मान लीजिए जन्म से ही मान लीजिए वो अपाहिज है, तो वो अपाहिजपन उसका कभी दूर नहीं होता, वो जन्म पूरे जीवन भर ऐसा ही रहता है।
तो वो अस्थाई होता है और शारीरिक दोष पाया जाता है, जैसे चाहे दृष्टिबाधित हो, दिखाई ना देता हो, मूक हो यानी बोल ना पाता हो, बधिर हो यानी बहरा हो, इस तरह से शारीरिक रूप से अगर बालक क्या है दोष पाया जाता है, शारीरिक रूप दोष पाया जाता है, तो वो बालक दिव्यांग बालक कहलाता है। जैसे श्रवण दोष से युक्त, ये देखिए दोष है यहाँ खट्टी सा रहेगा, ठीक है, श्रवण दोष से युक्त यानी सुनने में अक्षम बालक, दृष्टिबाधित बालक जिसको दिखाई ना देता हो, तो ऐसे बालक क्या कहते हैं, दिव्यांग बालक कहते हैं। फिर मैं जैसे बात करूं कि अब देखिए इनके लिए क्या कहना चाहिए। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ है, यहाँ पे इनके लिए यहाँ पे मैंने हेडिंग नहीं डाला, ये हेडिंग होगा यहाँ पे शिक्षण व्यवस्था, इनके लिए शिक्षण व्यवस्था क्या होनी चाहिए, ये हेडिंग रहेगा यहाँ पे शिक्षण व्यवस्था, यहाँ मैंने हेडिंग नहीं डाला, ये शिक्षण व्यवस्था रहेगा। क्या रहेगा, शिक्षण। इनके लिए कौन कौन सी शिक्षा विधि अपनानी चाहिए। देखिए पहला है विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुरूप विद्यालय खोले जाने चाहिए। चलिए ये भी सही है, विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुरूप विद्यालय खोले जाए। जैसे विशिष्ट आवश्यकताओं का मतलब क्या होगा भाई, जैसे मान लीजिए ऐसे विद्यालय होने चाहिए जहाँ पे सारी व्यवस्थाएं हों। जैसे मान लीजिए अपंग बालक है, पंगुल बालक है, और उसके लिए क्या होना चाहिए, व्हील चेयर की सुविधा वहाँ पे होनी चाहिए भाई, उसको आने जाने के लिए व्हील चेयर की सुविधा होनी चाहिए। तो ऐसे विद्यालय में ऐसे ही जैसे मान लीजिए बधिर है, बहरे व्यक्ति है, तो अगर मान लीजिए वहाँ पे कोई व्यक्ति बहरा है तो उसको सुनने वाली जो मशीन आती है ना, उसकी भी व्यवस्था होनी चाहिए। तो विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुरूप विद्यालय खोले जाने चाहिए। फिर दूसरा, चिकित्सकों की सलाह से आवश्यक उपकरण संसाधन उपलब्ध करना चाहिए। वही चीज़ हुआ कि उनको क्या करना चाहिए, चिकित्सकों की सलाह से उनको जो आवश्यकता, उनकी आवश्यकता के अनुरूप क्या करना चाहिए, उपकरण या संसाधन उपलब्ध कराना चाहिए, है ना। जैसे उनको व्हील चेयर उपकरण करा दी, उपलब्ध करा दिया जाए, या फिर सुनने वाली मशीन उपलब्ध करा दिया जाए। अपंग बालकों के लिए बैठने के लिए उचित व्यवस्था, यानी सेम वही है, बैठने के लिए उचित व्यवस्था, यानी वही आपका कह रहा है व्हील चेयर की व्यवस्था, ठीक है। अंधे बालकों के ब्रेल लिप का प्रयोग करना चाहिए भाई, क्या करना चाहिए, ब्रेल लिप। अब ब्रेल लिप क्या होता है सर, देखिए ब्रेल लिप जो होता है इसको एक मनोवैज्ञानिक थे लुइस ब्रेल, क्या नाम था, एक लुइस ब्रेल जी थे, सॉरी मनोवैज्ञानिक वो थे या नहीं थे ये इतने मुझे कंफर्म नहीं, लेकिन इतना पता है कि लुइस ब्रेल जी थे। क्या तो कौन थे, लुइस ब्रेल। इस लिप की जो उन्होंने ब्रेल लिप उन्हीं के नाम से पड़ा ब्रेल लिप, तो इस लिप का जो प्रतिपादक थे वो लुइस ब्रेल थे। कौन थे, लुइस ब्रेल। अब देखिए इन्होंने कैसे ब्रेल लिप होता क्या है, तो इतना पता चल गया लुइस ब्रेल थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, जो अक्षर जैसे मान लीजिए ए है, जैसे ए कैसे लिखा जाए, डॉट डॉट अक्षर, उन्होंने डॉट अक्षर की मतलब के बारे में बताया कि जो मान लीजिए ऐसे व्यक्ति हैं जो बधिर दृष्टिबाधित हैं, उनके लिए डॉट अक्षर की मतलब प्रणाली लाई जाए। डॉट अक्षर मतलब उसको छू कर वो पहचान सके कि ये कौन सा, जैसे डॉट ऐसे मान लीजिए, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मान लीजिए, एक मिनट, देखिए जैसे ये हो गया ए, ए लिखना है तो ऐसे डॉट में नहीं होता ए, ऐसे आपने देखा होगा डॉट ए ऐसे, लेकिन ये डॉट रहेगा लेकिन ये उभरा रहेगा, क्या रहेगा, हल्का हल्का उभरा रहेगा डॉट, जिससे कि छूने में ये दरबल लगे, छूने में हम इसको पता कर सके कि ये कौन सा अक्षर है। यही होती है ब्रेल लिपि, यानी डॉट अक्षरों के माध्यम से जो उभरा होता है, इन्हीं अक्षरों की प्रणाली उन्होंने लाया जिनको ब्रेल लिपि कहा गया। दोस्तों ऐसा क्यों लाया गया, क्योंकि हमें पता आवश्यकता ही क्या होती है, आविष्कार की जननी होती है। तो जो ब्रेल महोदय थे, लुइस ब्रेल, ये भी क्या थे, अंधे थे, और ये इनको पढ़ने में बड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए उन्होंने इस लिप क्या किया, इस प्रणाली की खोज की, और इसी प्रणाली को उन्होंने क्या किया, ब्रेल लिप कहा गया। ठीक है, चलिए अब फिर एक और होता है माता पिता तथा गुरुजनों को प्रेम और सहानुभूति क्या करना चाहिए, पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। दोस्तों वही हुआ, देखिए वहाँ पे भी था माता पिता गुरुजन को प्रेम एवं सहानुभूतिपूर्वक व्यवहार करना चाहिए इनके प्रति। ठीक है, चलिए एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे देखिए गलत यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग हो चुका है, ये पॉइंट नहीं रहेगा। ठीक है, ये पॉइंट बिल्कुल नहीं रहेगा, माता पिता तथा गुरुजनों को प्रेम, ये पॉइंट नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इनके शिक्षण की व्यवस्था की, तो ये पॉइंट नहीं रहेगा। ठीक है, गलतियाँ हो जाती हैं, थोड़ी बहुत गलती हो गई तो इसके लिए मुझे क्षमा करिएगा। ठीक है, अदरवाइज आप लोगों को भी क्या हो जाता है, डिस्टर्ब होते हैं आप लोग। चलिए आगे चलते हैं। तो दोस्तों आगे हमने देखा कि दिव्यांग बालक के लिए शिक्षण की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के तहत दिव्यांगों के लिए प्रावधान, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के तहत दिव्यांगों के लिए कुछ प्रावधान है, उस प्रावधान को पढ़ेंगे। जैसे दिव्यांगों के लिए क्या प्रावधान है, पहला है कि दिव्यांग बालकों को एकीकृत शिक्षा उपलब्ध करानी चाहिए। अब एकीकृत शिक्षा सर क्या होता है भाई, एकीकृत शिक्षा जिसको हम कह रहे हैं ना, वही समावेशी शिक्षा होता है। और समावेशी शिक्षा क्या होता है, जब एक ही विद्यालय या कक्षा में सामान्य और मंद बुद्धि के बालक दोनों एक साथ क्या हों, अध्ययन करें, दोनों एक साथ बैठकर अध्ययन करें, तो इसी को तो कहते हैं हम समावेशी शिक्षा। यानी अगर किसी कक्षा में बिना किसी भेदभाव के सामान्य और मंद बुद्धि बालक दोनों एक साथ बैठकर क्या करें, दोनों एक साथ बैठकर क्या करें, अध्ययन करें, उन्हीं को समावेशी शिक्षा कहते हैं। और उसी कह रहा है कि दिव्यांग बालकों को भी एकीकृत शिक्षा देनी चाहिए, यानी उनको भी सामान्य बालकों के साथ बैठने का अवसर दिया जाना चाहिए, उनको भी चाहिए कि वो सामान्य बालकों के साथ बैठकर अध्ययन करें। फिर तो व्यावसायिक प्रशिक्षण देना चाहिए, ऐसे बालक को इस तरह की प्रशिक्षण देना चाहिए जिससे कि वो अपना बिजनेस कर सकें। उनका जो अध्ययन का जो मोटिव होना चाहिए वो व्यवसाय के उद्देश्य से होना चाहिए। जैसे व्यवसाय के उद्देश्य से, जैसे मान आप लोग बीएड पढ़ रहे हैं तो बीएड क्यों पढ़ रहे हैं, टीचर बनने के लिए। तो भाई उनको जैसे शिल्पकला से युक्त चीज़ें बताना चाहिए और बांस टोकरी, बांस की टोकरी बनाना, इस तरह से उनको व्यवसायिक प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। जनसंचार साधनों का प्रयोग, भाई जनसंचार का मतलब क्या, वो वही टेक्नोलॉजी का प्रयोग, उनको टेक्नोलॉजी साधनों का प्रयोग करना बताना चाहिए। ऐसे उनका प्रयोग क्या करना चाहिए, उनका प्रयोग उनको करना देना चाहिए, करने देना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई बालक बहिर है तो उसको लिए वही क्या सुनने वाली जो मशीन आती है उसका प्रयोग करना चाहिए, है ना। तो टेक्नोलॉजी का भी प्रयोग उनको करना चाहिए। फिर जब विकलांगों के लिए जनपद केंद्रों पर छात्रावास सहित विद्यालय खोले जाए, जनपद केंद्र यानी जिला केंद्र पर जो होता है वहाँ पे हॉस्टल की व्यवस्था खोले, ऐसे विद्यालय हों जो हॉस्टल की व्यवस्था जिसमें हो, रहने के लिए, रहने खाने के लिए उनके लिए सारी व्यवस्था उपलब्ध हो। फिर तो विशिष्ट संसाधन उपकरण उपलब्ध कराया जाए और इनके लिए क्या करा जाए, विशिष्ट संसाधन। तो विशिष्ट संसाधन उपकरण मतलब जो उपकरण होते हैं ना, जो मशीनरी उपकरण होते हैं, जैसे सुनने वाली मशीन, व्हील चेयर और कुछ मशीन होते हैं और कुछ चीज़ें होती हैं जिनको क्या करना चाहिए, उपलब्ध कराना चाहिए। जैसे एक मशीन ऐसी आती है जो बोलता रहता है, बोल कर चीज़ों को पढ़ता है, तो ऐसे चीज़ों के लिए क्या होती है, ऐसी सब सारी चीज़ें उनके लिए उपलब्ध होनी चाहिए। अब दोस्तों कुछ हम इंस्टीट्यूट के बारे में पढ़ लेते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और डायरेक्ट यहाँ से एक क्वेश्चन दे देता है। कुछ इंस्टीट्यूट हैं बहुत ही, आपको देखिए मैं रटा दूंगा इंस्टीट्यूट, देखिए कैसे। देखिए पहला है N I V H. N I V H जिसको हम कहते हैं national institute of visually handicapped. क्या कहते हैं? National institute of visually handicapped. दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसान समझाऊंगा। देखिए विजुअली का मतलब होता है देखना, हैंडीकैप्ड मतलब अपंग, यानी जो देखने से क्या होते हैं, अक्षम होते हैं, देखने में असक्षम होते हैं, देखने में असक्षम यानी जो दृष्टि बाधित होते हैं। तो दृष्टि बाधित लोगों के लिए जो ये इंस्टीट्यूट है उसका शॉर्ट नेम है एन आई वी एच और इसका मुख्यालय कहाँ है, देहरादून है। तो आपको याद कैसे करना है, देखिए विजुअली का मतलब होता है देखना, विजुअली का मतलब होता है देखना, और विजुअली मतलब जब देखना होता है तो देखना से हुआ देहरादून, दा से देखना, दा से देहरादून, तो देखना यानी इनका मुख्यालय कहाँ है, देहरादून। जो दृष्टिबाधित लोगों के लिए जो इंस्टीट्यूट संस्था काम कर रहा है वो देहरादून में है, ठीक है। चलिए अब ऐसे ही है, अब इसको देखिए, जैसे पहले इसको पढ़े N I H H, N I H H का मतलब national institute of hearing handicap, national institute of hearing handicap. तो national institute of hearing handicap, अब हियरिंग देखिए, हियरिंग से हुआ, हियरिंग क्या मतलब सुनना, हियरिंग का मतलब क्या हुआ सुनना, हैंडीकैप में अपंग यानी जो सुनने में असमर्थ होते हैं, यानी जो सुनने में असमर्थ होते हैं उनको हम क्या कहेंगे, बहिर, ये तो कहेंगे बहिर, बधिर, बधिर, बधिर तो कहते हैं ना उसको, लेकिन देहाती भाषा में क्या कहते हैं, बहिर है, ये तो बहिर है। तो बहिर, तो बहिर से मतलब बहरे को हम क्या करेंगे, बह, जो बहरे लोगों की जो मुख्यालय है, देखिए मैं याद कराने का मेरा मतलब बिल्कुल नहीं है कि मैं इस तरह शब्दों का प्रयोग करूं जो किसी को बुरा लगे, ठीक है, ऐसे बिल्कुल नहीं है, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे मैं केवल याद कराना चाहता हूँ आपको, तो आपको याद कैसे करना है। बधिर लोगों के लिए जो मुख्यालय कहाँ पे है, बा से बधिर, बा से, बा से क्या होता है बम्बई, आपको बम्बई याद रखना है, क्या करना है बम्बई, बा से बधिर, बा से बम्बई, यानी बहरे लोगों के लिए बम्बई मुख्यालय है, क्या है बम्बई मुख्यालय है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आपको फिर है national institute of mental handicap, है ना, national institute of mental handicap. तो मेंटल का मतलब होता है मानसिक, हैंडीकैप मतलब अपंग, जो मंद बुद्धि से हो, जो जो मतलब मेंटली, जो मानसिक रूप से अपंग हो, मानसिक रूप से जिनका दिमाग कम काम करता हो, तो मानसिक रूप से इनके लिए क्या है, मेंटल हैंडीकैप। तो इनके लिए क्या है, इनके लिए मेंटल यानी मेंटल मतलब सर, सर समझिएगा, सर है ना, सिर, तो सिर से बना सिर, सिर से बना सिकंदर, सिकंदराबाद, सी से सिर, सी से सिकंदराबाद, सी से सिर, सी से सिकंदराबाद। तो आपको ये याद हो गया दोस्तों। यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा, ये याद करने का तरीका है। और दोस्तों जो एक थर्ड आपका एन आई ओ एच, इसका मतलब national institute of orthopaedic handicap. ये आर्थोपेडिक जो होते हैं इसका हड्डी के डॉक्टर को कहते हैं। आर्थोपेडिक किसको कहते हैं, हड्डी के डॉक्टर कहते हैं। तो आर्थोपेडिक जो हड्डी के डॉक्टर, अब देखिए इसमें क्या होता है, इसमें बालक अपंग होता है, मान लीजिए उसको हाथ से वो पैर प्रॉब्लम होती है, हाथ उसका काम नहीं करता, या फिर हो सकता है वो पैर से अपंग हो, तो हड्डी की प्रॉब्लम की वजह से जो होता है, तो इसीलिए आर्थोपेडिक हैंडीकैप्ड कहते हैं। और इसका मुख्यालय कोलकाता में। तो इसको आप मुझे खुद ट्रिक बना के कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इनका ट्रिक क्या होगा, है ना। तो ये चीज़ आपको याद रखना है दोस्तों, ये मैंने आपको याद करा दिया, और आपको फुल फॉर्म हमेशा याद रखना है। देखिए एन आई एन आई सब में है, तो नेशनल इंस्टीट्यूट इनसे होगा ये। अब वी एच, वी का मतलब विजुअली हैंडीकैप्ड, एच आपको नहीं याद रखना, एच एच का मतलब हैंडीकैप्ड होता है, एन आई का मतलब नेशनल इंस्टीट्यूट होता है। अब यही आपको केवल याद रखना है, ये वी, वी का मतलब विजुअली, ओ का मतलब ऑर्थोपेडिक, एच का मतलब हियरिंग, एम का मतलब मेंटल, बस। तो यही आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आई होप कि आपको चीज़ें याद हो गया होगा। और प्लीज़ दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you for watching, thank you so much.